हेलो नमस्कार दोस्तों मैं सत्यंदर सर आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूटूब चैनल सत्यंदर गुरुजिपे दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए रिजिनिंग के बारे अति महतोपुरुन प्रस्ण के बारे में इस वीडियो में बताएंगे इसलिए आप लोगों वीडियो के अंध तक जरूर बने रहेगा और इस वीडियो में आपको कीस तरीके के प्रस्ण के बारे में बताएंगे दोस्तों जैसे की प्रस्ण हम लोगों के सामने दिया है नीमन चीत्र में दरपर परत्विम ग्यात करे यहां पर जो एब बॉक्स में जो आगित्ती दी गई है इसका दरपर परत्विम इन चारों अप्शन में से कौन सा अप्शन सही होगा हमें बताना ठीक है और भी प्रस्ण दी गई है मेरे बाबू स्रिकला को पूरा करे यहां कि जो एबेस उडेन या अलफाबेट का जो स्रीज है यहां पर जो खाली खाली आस्थान देख रहा है इनके जगा पर इन चारों अप्शन में से कौन सा अप्शन सही होगा ठीक है इसलिए आप लोग वीडियो के अंत तक जरूर बने रहेगा क्योंकि यह सारे प्रस्ण मोस्ट रिपीटेट प्रस्ण का है क्योंकि यह प्रिबियस पेपर का है जो अलग-अलग एकजाम में कई बार रिपीट कर चुका है ठीक है और मेरे दोस्त आपको मैं बता दूँ एक पार्ट नंबर हमारा 46 है जिसने पार्ट नंबर 45 तक नहीं देखा है तो किर्पिया इस चैनल के वीडियो सेक्शन में जाकर जरूर देख लीजिए क्योंकि सारे का सारे प्रस्ण का है ठीक है तो आईए दोस्तों देखते हैं बारी बारी से सारे प्रस्ण को चलिए तो ध्यान से इस प्रस्ण को हम देखेंगे का कहता है बाबू एक नंबर वह विकल्ब चुने जो बर्गों की संखिया का पर्तिन इद्ध्वा करता है यहां पर जो आकिर्थी दी गई है इस आकिर्थी में टोटल कितने बर्ग है हमें बताना मेरे बाबू और सभी का सभी प्रस्ट प्रिवियस पेपर का है ठीक है तो मेरे बाबू जब भी इस पर करकी आकिर्थी दी जाती है यहीं कि इसमें हमें बर्ग निकलना है तो कितनी बर्ग होगे इसके निकालने के लिए हम करेंगे क्या मेरे बाबो ध्यान से देखेंगे बर्ग निकालने का सिंपल सा एक ट्रिक है क्योंकि मेरे बाबो जब अगर मालो यहीं पर ऐसा कोई फिगर होता तो इसमें कितना बर्ग है तो इसको तो आसानी से जांच कर लि है तो हम कैसे निकालेंगे बाबो ध्यान से देखेंगे यहां पर जो बर्ग है इंडिविज्वल इनको numbering करेंगे इसमें रो कितना है और पंक्ति कितना है रो का numbering करेंगे और पंक्ति का नहीं जैसे हमने पंक्ति का नमरिंग कर रहे हैं एक दो तीन चार इसमें चार पंक्ती है रो कितना है एक दो तीन चार यानि कि इसको हम का करेंगे बाबु जानते हैं यानि कि चार हम इधर से और चार इधर से यानि चार हम क्या करेंगे मेरे बाबु जानते हैं चार इधर रो है चार इधर यानि कि इसक बर्ग बराबर जानते हैं क्या लिखेंगे ध्यान से देखेंगे मेरे बाबू यहीं समझने वाला बात है यहां पर का है तो लास्ट में चार है यहां पर का है लास्ट में चार है इस चार चार को आपस में गुना करेंगे इस चार को आपस में गुना कर दिये चलिए अच्छ सब्सक्राइब दो में से एक कम करेंगे तो यह वेख एक होगा फिर से एक कम करेंगे तो यहीं पे छोड़ देंगे यह वहां तक पहुचना है जहां तक वो भेलो जीरो नहीं आ जाती अब इसी को अप्साल और कर लेगे अन्सेर आ जाएगा ये हो जाएगा 4 चुका 16 ये हो जाएगा 3-3 की 9 अब ये हो जाएगा 2-2 4 अब भीज उसी को जो जाएगा एक एक इकम अब इसी को जोड सेदा जाएगा फिर से एक बार और आपको समझाते हैं मेरे बाबू क्या करना है कुछ नहीं करना है इसको तुरूंत नमरिंग कर लो एक दो तीन और चार है यहां भी दो तीन और चार है ठीक है अब करेंगे क्या जो इसमें सबसे बारा नमबर आया सबसे बारा नमबर क्या है यहां पर चार यहां पर बचार आया तो सबसे बड़े नंबर कौ आपिस में गुना करेंगि चार आ गुना चार ठीक है अब इस चार से एक है कम करके इसमें गुना करते हुए चले जाओ यह ना कि इस पने । पलस प्रस्ट को समझ गए होंगे बढ़ते हैं अगले प्रस्ट एनिकी दो नमबर प्रस्ट प्रस्ट का तयादी गोल्डेन को ल, o, g, n, e, d को डित किया जाता है तो सिल्वर का कोड क्या होगा मेरे बागों इनके लिए 4 अप्शन भी दी गई है मेरे बागों मेरे सोना यहां पर हम देख रहे हैं जैसे की लिखा है लिखा है जी लिखा है उसके बाद o लिखा है उसके लिखा है गोल्डेन को उसने कोड किया है ल, o, l के बाद में क्या किया है मेरे बागों, l के बाद उसने किया है, o, यहां पर देख रहे है, l के बाद उसने o किया है, o, उसके बाद में किया है, g, उसके बाद में किया है, n, उसके बाद में किया है, e, उसके बाद में किया ह ठीक है गोल्डेल को इस परकार कोड कर रहा है तो हम से पूछ रहा है मेरे बागो बता दिए जिल्वर S I L B E R सिल्वर का कोड का होगा बागो यहाँ पर एक चीज हम देख रहे हैं ध्यान दिजेगा और ध्यान से समझेगा यहाँ पर देख रहे हैं इसमें कुछ भी प्लस माइनस नहीं किया है लेकिन यह चीज देख रहा है इसमें cross pattern लगा दिया है इस G को ला दिया है यहाँ पर इस L को ला दिया है यहाँ पर और O को ज्यों करतियों नीचे लिख दिया यहां कि दोनों को इस तिन-तिन का क्रोस लगा दिया, तिन-तिन का क्रोस उसने लगा दिया है, कैसे, L को यहां लगा दिया, G को यहां लगा दिया, वो का जियों कत्यों लगा दिया, आगर देखेंगे, अगला में जो किया है, वो D को ले गया है, सबसे लास्ट में, N को लगा आर तो बीच में रखेगा उसीपर कार पर हं भी इसमें क्रолश पैटन लगा देवेंगी तो क्रॉस पैटन स चला जाएगा यहाँ पर और theory देखेए इस च्ला जा चला जाए गा यहां यहां लाहिए आएगा और यहां आएगा तिक्जैप से अरोछ कि ठढये चला जाए कर लोग यहां पर दोगक्वें सकूंत भी डिद आगिया हमessa काउंसा नहीं किया गया लेकिन यहां पर एक logic को लगाया गया है जो cross की तरह है ठीक है तो आप लोग इस प्रश्ण को भी आसानी से समझ गये होंगे मेरे बाबु ठीक है चलिए तो बरते हैं हम अगले प्रश्ण यानि तीन नंबर प्रश्ण की और का काता है बाबु ध्यान देंगे क्यों काता है निमलिखित स्रेनी में प्रश्ण चीन को कौन साथ भी कौल प्रती अस्थापित करेगा यहां से प्रती अस्थापित हो जाएगा यहां से प्रती अस्थापित हो जाएगा मेरे बाबु यह स्रीज का प्रश्ण है और नॉन वर्बल स्रीज का प्रश्ण है यह जानते हैं कैसे बनाते हैं नौन वर्बल रिजनिंग को जब हम बनाते हैं तो रोटेशन में थर से बनाते हैं इसमें हम पहला का रिलेशन दोसरे से देखेंगे किस परकार है पहला का रिलेशन दोसरा से किस परकार किया गया है मेरे बाबु ध्यान से देखेंगे पहली आकिर यहां पर चलाया है ठीक है यहां इसका just opposite ई हो गया है इस वाले का just opposite ई हो गया है तो इसका समद्ध किस परकार से हो जाएगा इसका समद्ध किस परकार से होगा ध्यान से देखेंगे मैं बाबू यहां पर इसका समद्ध किस परकार से होगा उसी परकार यहां इसमें देख रह और ऐसा कौनशा option में है मैरे बाबु, option नमबर हमारा D तो हो नहीं सकता, क्योंकि अलग-अलग बना है हमारा option number C तो बन ही नहीं सकता, क्योंकि तिर्भुज ऐसा नहीं दिखेगा हमारा यहाँ पर, ऐसा तो तिर्भुज बन ही नहीं सकता, इसलिए B भी गलत हो गया हमारा केवल option A सही होगा क्योंकि option A में जियों करते हैं ऐसा edge जेटीस figure दिख रहा है edge जाही figure दिख रहा हमारा option A में इसलिए इस प्रस्ण का right answer option A हो जाएगा चलिए एक बार और समझाता हूँ मेरे बाबू हम देख रहे हैं यहां से पहली आकिरती से दुसरी आकिरती में जो तिभूज बना वो कुछ इस परकार से यानि कि तिभूज जो है ऐसा है ऐसा है और यहां पर star लगा हुए ठीक है यहां पर लगा है क्या यहां पर लगा है star ठीक है और इसको उसने क्या क्या चेंज कर दिया ऐसे एनने कि तिरभूज को उलिठ दिया है यहांपर उसी हमन्द किसी से होगा इस वाले फिगर में, तीन नंबर फिगर में हम देख रहे हैं कुछ इस परकार से तिरभूज बना हुआ है तो यहाँ पर जो question mark के जगा तिर्भूज ऐसा उल्टा बन जाएगा और ऐसा option number हमारा केवल A में ही दिया गया बाकी के सभी option गलत हैं कैसे गलत है आप छाक भी सकते हैं क्योंकि तिर्भूज यहाँ पर ऐसे बना इसलिए गलत है यहाँ भी तिर्भूज सीधा नहीं बना है जिस परकार बनना ची उस परकार नहीं बना यहाँ तिर्भूज और एस्टार ही अलग है इसलिए finally हमारा option A सही हो गया कुछ नहीं था इस प्रस्ण में बिल्कुल बच्च वाला प्रस्ण था बिल्कुल आजान सा प्रस्ण था चलिए तो बरते हैं हम अगले प्रस्ण की औ प्रस्ण करना है बाबू ध्यान देवेंगे हो यहाँ पर बिशम का पाच्चान के मतलब तीन किसी एक लौजिक को फोलो कर रहा होगा बाकि एक ऐसा होगा जो इन तीनों से हाट कर होगते हैं आए ़हां पर हम देखेंगे क्या इसमें हैं जो एक में नहीं है बाकि तीन में एक करमाम हो पांज और एक करमांग मेरे बाबु होता है तो यहां पर जब 6 काहे लिखा हो, E का करमांग 5 होता है, इसलिए हमारा अप्सन नमबर C सही हो जाएगा, क्योंकि E का करमांग 5 होना चाहिए, लेकिन आप 6 लिख दिया है, इसलिए इसका राइट एंसर हमारा अप्सन C सही हो जाएगा, बाकी लेटर का उसने साथ ही साथ करमांग सही इका कर्माग 5 होना चाहिए जबकि प्रश्ण में 6 लिखा है इसलिए इसी प्रश्ण का अंसर C हो जाएगा ठीक है तो इस प्रश्ण को भी आप आसानी से समझ गये होंगे आप प्रश्ण को रटिए नहीं समझे चलिए बरते हैं अगले प्रश्ण अगले प्रश्ण में क्या करा है मेरे बाबू निम्न चीत्र में निम्न चीत्र में क्या कहता है बाबू ध्यान देंगे निम्न चीत्र में दर्पन परतेवी में गयात करें दर्पन परतेवी में गयात करना मेरे बाबू बिलकुल साफ साफ दिख रहा होगा दर्पन परतेवी में हम सभी जानते हैं कि हमारा दायाहाथ बाया देखता है और उपर नीचे सेम होता है और एक चीज और जानते हैं कि दरपन स Day सिब्स जितना लोगता है जो सब्स ज चाहएं गोलत दोल गोल दोल तो सभी में दिखेगा और यहाँ पर जो आई है तो परल आतो इसका परत्यविम सबसे दूर नजडिक है तो इसका पर दे बने गाज़ा नजडिक बैए को आकर्ति वरेगे तो इस पारकार से मतंगे बागो एक तो बखस बनेगा बिल्कुल सही और यहाँ पर इस webpage सरकिल विद्वर आपको और यहां पर ऐसे घीचा और इस लाइन को ऐसे है न तो जानती हो कैसे बना दिया है तो जब परतिविम बने घाट एस परकार से बने का थीक इस परकार से, E वाला लाइन थोड़ा बारा होगा, E वाला लाइन छोटा होगा तो हम देखेंगे क्या मेरा option C बन सकता है, option C में उपर वाला लाइन बारा हो गया जबकि नीचे वाला छोटा हो गया, हमारा नीचे वाला लाइन बारा बनना चाहिए तो इसलिए option C गलत हो गया option D में तो देखे है option D में इस line को ही इस line से मोर दिया है जबकि E line जो है थोड़ा सा उपर होना चाहिए तो E भी गलत हो गया अब देखेंगे option A और option B हमारा बच गया option A में देख रहे है option B में देख रहे है तो इस कभी बराबर हो ही नहीं सकता तो हमारा यहां पर बचागी छोटा और E बराबरा option number A ही finally बचा इसलिए इस प्रस्ण का जो right answer हो जाएगा option A सही हो जाएगा फिर से समझे मिरे बाब कुछ नहीं था इस प्रस्ण बिल्कुल बच्च वाला प्रस्ण था यहां पर किया है क्या इसका जो दरपन परते भी बनेगा कुछ इस परकार से बनेगा एक box के अंदर तो रहेगा लेकिन यहां पर इस circle सा रहेगा यह जो line है line खीचेगा लेकिन यहां पर एक छोटा सा क्योंकि E जो line है थोड़ा उपर से मूरना चाहिए भी line उपर से मूरना चाहिए इसलिए हमारा final option A बचा और final answer इसका A हो जायगा ठीक है तो मैं उम्मिद करता हूँ कि आप लोग इस प्रस्ण को भी समझ गये आप प्रस्ण को रटिये नहीं बाबू प्रस्ण को समझे चलिए बरते हम 6 नमबर प्रस्ण की ओर का काता ध्यान देवेंगे हो काता है आरी का समझ जिस परकार बरहई से है उसी परकार सुई का समझ किसी से होगा इनके लिए 4 option भी दी गई है बाबू इसका मतलब है यहाँ देखेंगे कि आरी का समझ जिस परकार बरहई से है उसी परकार सुई का समझ किसी से होगा हमें बताना है हम सभी चानते हैं कि बरहई का जो आवजार है बरहई का आवजार जो है मेरे बाबू वो आरी होता है यहनि बरहई का आवजार क्या होता है तो आरी होता है उसी परकार यहाँ पर किसका आउजार सुई होता है मेरे बाबू क्या नाई का नहीं, बरहाई का नहीं, मोची का नहीं यानि कि दर्जी का जो आउजार होता है वो सुई होता है क्योंकि दर्जी सुई से सिलाई करता है और बरहाई आरी से कटाई करता है यानिकि बरहई का आवजार आरी है उसी प्रकार दर्जिक का जो आवजार है उका है तो सुई है इस प्रस्ण का राइट एंसर अप्सन नमबर 4 सही हो जाएगा कुछ नहीं था इस प्रस्ण में बाबू बिल्कुल आसान सा प्रस्ण था ठीक है तो चलिये बरते हैं अब अग इसमें से कौनसा एक option है जो सही है बाकी तीन गलत है यानि कि बाकी तीन एक तरह है जब की एक जो होगा उन 나서 लिक नहीं परकार से इक logic को फोलो कर रहा हो जब की एक जो वह उस लोजिक से बिल्कुल अलग होगा तो उसी को हमें बताना है क्यों क्या है तो मेरे बाबो मेरे सुना यहां पर हम देखें कि जो पच्पन है इसको अगर हम तो रहें तो एगारे गुना पांच इसको लिख सकते हैं एगारे का एगुनज है जबकि एगारे गुना आठ इसको लिख सकते हैं और 33 को भी लिख सकते हैं एगारे गुनाति कौने का मतलब जबकि 62 को ऐसा नहीं यहने कि जो 55 और 88 और 33 है इसको हम एगारे का एगारे से गुना करने पर ही पराप्त हो जाएगा यह एगारे के पहरा में आता है आता है जबकि मेरे बाबु 62 जो है एगारे के पहरा में नहीं आता है इसलिए इस प्रस्ण का जो right answer होगाhou 62 हो जाएगा क्योंकि इस तीनों 11 पहरा में आता है जबकि 162 पहरा में नहीं आता है इसलिए इसका right answerтории 6 हो 62 हो जाएगा कुछ नहीं था इस प्रस्ण में आशान सा प्रस्ण था अब प्रस्ण को रठी happens to your back का अगला प्राष्ण का काता है और तो नहीं हम सभाता है डार पर पर्स जान करें हुआ हम सभी जानते हैं कि आरेeterm में जो जब भी हम पेपर बनाते हैं तो हमारे मुख्य डारेक्शन 4 उपर मोता है आर नेचे में होता है तो नेचे में दक्चिन होता है अब दहिने बगल में क्या होता है तो पूरूब होता है अब बाएं बगल में क्या होता है तो पच्छिम होता है चलिए अच्छी बात है अब इसी को दिमाग के रख कर इसको हम चलाते हैं प्रसने कहता है आदित्ये ने पच्छिम की और चलना आरम किया पच अब पाज़ायां की और चलना सुरू कर रहा है, और कितना चलना है ध्यान से दिखेंगे, अधित्य ने पाज़ायां की और-चलना सुरू किया है। कि उपर मुरकर कितना चलता है तो ऊपर इसका दया अधोगया दया मूरगर 20 मीटर चलता है अच्छी बात है कि अब अरभी महींचम कर दाएं यह लोगया आखあぁ है अगे करता है अब और ऊफना हो दाया मूरकर 20 मीटर चलता है的 किल दाया मुरता है और 20 मीटर चलता है अब कोई विक्ति ऊपर जा रहा होते है तो उसका दाया हमारा दाया होता है तो उसका दाया इसाइड में होगा इसाइड में होगा दाया जाता है कितना तो 20 मीटर जाता है तो 20 लिखेंगे अब कोहिए का भईया इस 20 इसके सामने का है बनाया है मेरे बाबु यहां से लेकर यहां तक 20 मीटर है तो यहां से भी लेकर यहां तक 20 मीटर होगा इसलिए इसका सामने ही तो होगा बिल्कुल सही अंत में वह आगे कहता है अंत में वह अपने बाई और मुर कर पॉंदरों मीटर चला तथा कंतवया स्थ पर पहुछ गया तो बाता है वह आरामबिक बिंदू से कितने दूर in उसने अंति में बायां तरफ मुर्ता है और नीचे मेरे बादो उसका जो बाया उपर होगा नीकि और उपर मुरह देंगे और कितना मूरना है, तो पवंद्र मीडर मूरना है अब पराश्ण कहा रहा है वह इतने दूर और किस दिषा में ठीक है? तब मेरे बाबू यह बतै के जब कोई बेखते यहां से उसने चलना सुरू किया था और यहां पर उसने पहुंच गया तो यह बते हैं किस दिशा में है याहां से उपर उपर है न तो उपर कौन सी दिशा होती है याहां से उपर कौन सी दिशा होती है मेरे बाबू उत्तर होती है और कितना दूरी तो दूरी को भी हम निकाल सकते हैं क्योंकि यहां से लेकर यहां तक दौस है तो यहां से भी लेक तो यह कितना हो जाएगा मेरे बाबु 25 हो जाएगा 25 मीटर किस तिसम है यहां से उपर है उपर कितना 25 मीटर उत्तर यानिकि 25 मीटर उत्तर हमारा आपसन एक सही हो जाएगा इस प्रस्ट का ठीक है इस प्रस्ट में कुछ भी नहीं था मेरे बाबु बिल्कुल आसान सा प्रस् यहां पर जो दी गई संख्या है चार इनमे से शिरिखला से अनुपस्तित संख्या के बताना है मेरे बाबु इस सिरीज का प्रस्ण है ध्यान से देखेंगे हो क्या कहता है थोरा सा इसमें लोजिक को लगाएंगे यहां पर चार है उसके बाद में 9 है उसके बाद में क्या है तो 20 है उसके बाद में क्या है तो 44 है उसके बाद में अगेला क्या आएगा इसी को तो बताना है बाबु इहां ध्यान से हम देखेंगे कि 4 से 9 कैसे बना ध्यान दीजेगा 4 से 9 कैसे बना इसको जाचना है पहले कि 4 से इस 9 को कैसे बनाए है मेरे बाबु 4 को 9 बनाने के लिए इसको 4 दोने 8 और प्लस 1 करना पर गा यहने कि इसको 2 गुना करके प्लस 1 करेंगे तो 9 बन जाएगा बिल्कुल सरी अब देखेंगे कि 9 से 20 कैसे बना है 9 से 20 कैसे बना है इसके दो गुना कर देंगे और प्लस का दो करेंगे यानिकी प्लस का दो करेंगे यानिकी चार दोनी आठ और एक नौ नौ दोनी आठारा प्लस दो बीस हो जाएगा अब बीस से चगवालिस कैसे बनाए ब्याबु ध्यान देंगे इसको 2 गुणा करके पलस का 4 कर देंगे तोetic 40 बन जाएगा 2 गुणा करके पलस का 4 कर देंगे मेरे बाबु ठीक है तो 44 जो आगे-ाले नंबर होगा उट का होगा बाबु ध्यान देवेंगे इसको हम करेंगे क्या? इसको 2 गुणा तो करेंगे बिल्कुल सही इसमें प्लस का क्या करना होगा यहीं चीज आपको ध्यान रखना है यहीं चीज आपको ध्यान रखना है मेरे बाबु यहाँ एक से दो कर रहा है प्लस का वन बढ़ा अब यहाँ दो से चार कर दे प्लस का दू बढ़ा पलस का हम सत टो जोर देंगी। तो 44 का दो गुना होता है मेरे बाबु कितना 88 और 88 जैसे ही हम सत को जोरके यह हो जाए केतना बाबु तो पंचान भी हो जाएगा, ठीक है. इसका अंसर हो जाएगा हमारा अप्शन दो सही हो जाएगा ठीक है तो इस प्रश्न का राइट अंसर हमारा option number 2 सही हो जाएगा पंचान में क्योंकि यहाँ एक प्लस कर रहा है उसके बाद 2 कर रहा है उसके बाद 4 कर रहा है उसके बाद 7 कर रहेगा क्योंकि पहले प्लस का 1 हुगा फिर प्लस का 2 हुगा फिर प्लस का 3 होगा तो 4 में 3 जोरेंगे तो 7 होगा दो गुना करके इसको जो जोरना है उसमें ध्यान देना कि इसमें 1 से 2 एक बढ़ा 2 से 4 दो बढ़ा तो 4 से 7 तीन बढ़ेगा और ऐसा करने से हमारा answer option number 2 सही हो ठीक है तो चलिए अब हम बढ़ते हैं अगले प्राश्ण इनकी दस नंबर प्राश्ण के और का कहता है बाबु कहता है स्रिंखला को पूरे करना है यहां पर जो series दी गई है बाबु वो ध्यान से देखेंगे इस series हमारा important है क्योंकि यहां पर जो खाली-खाली आस्थान द नहीं बना है आज तब लेकिन एक approach हम आपको बता सकते हैं जिस approach से आप लोग आसानी से इसको बना सकते हैं सबसे पहले जब इस परकार की सिरिंखला दी जाती है तो उसमें कितना letter है उसको हम count करते हैं और कैसे count करते हैं एक दो एक खाली है इसको भी count किया जाता है जो खा पाथ 9 10 11 12 13 14 15 यहनिकि इसमें जो टोटर लेटर है उ है कितना तब मेरे बाबु इसमें जो टोटर लेटर है उ है 15 अब हमारा जो सकेंड एस्टेप होगा इसको पंदर को दो भागों में तोरो तो तीन पच्छे 15 होता है बिल्कुल सही तीन पच्छे 15 होता है इनकि या तो ए क्या करेंगे मिर बाबो इस वाले श्रिंखला को या तो तुम पांच-पांच के ग्रूप में बाट दो या फिर तीन-तीन के ग्रूप में बाट दो तो अभी फिलहाल हम इसको तीन-तीन के ग्रूप में बाट रहे हैं और तीन-तीन के ग्रूप में हम तोरेंगे तो सबसे पहले यहां पर काउंट करेंगे एक दो तीन यहने कि तीन यहां पर आ रहा है यहने कि एक दो तीन यहां पर आ रहा है एक दो तीन यहां पर एक दो तीन यहां पर यहने कि तीन तीन के ग्रूप में तोरने के बाद, जो यहाँ पर हमारा गूरुप बना, कुछ इस परकार से बना, ठीक है, इस हो गया हमारा दूसरा तीसरा च्टिप, अब चलिए, अब हम बलते हैं, अगले च्टिप हमेरा कहता है, गूरुप बनाने के leven, बनाने के बाद हम चेक करते हैं, कि जितना भी गूर इस ग्रूप का पहला लेटर ए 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 इस ग्रूप का प लेटर सी आपस में बराबर है इसका मतलब ये ग्रूप भी आपस में बराबर है यानि कि सेम है तो तुम क्या करो किसी एक ग्रूप को रूद एक ग्रूप के देखकर किसी भी एक ग्रूप कर देखकर और ये ग्रूप को यानि किसी भी ग्रूप में देखो जैसे कि इस वाले इस गरुप में पूरा भारा हुआ है तो इस गरूप को देखकर आप यहां पर खाली-खाली आस्तान पर वह ही इसका एंसर होगा तो सबसे पहले हम भरे हैं, यहाँ पर C भरे हैं, सबसे पहले मेरा बाबू C भरे हैं, उसके बाद यहाँ पर क्या भरे हैं, C के बाद हम क्या भरे हैं, तो C के बाद A भरे हैं, एक के बाद फिर से A भरे हैं, उसके बाद यहाँ पर लास्ट में B भरे हैं, तो इसका अंसर जो हो जाएगा CAAB CAAB हमारा option number 4 सही हो जाएगा कुछ नहीं था मेरे बाबो बिलकुल बच्च वाला प्रस्ण था CAAB यहने कि इसका right answer option number 4 सही हो जाएगा इस प्रस्ण को आसानी से आप लोग समझ गया होंगे अगर किसी भाई कोई समझ में नहीं आया है तो प्लीज इसको दोबारा जरूर सल्व करें इतना ही वीडियो को बैख करके दोबारा जरूर देखना ठीक है तो चलिए अब हम बरते हैं एक आरे नंबर प्रस्ण की वर बाबू एक आरे नंबर प्रस्ण हमारा क्या कहता है लुप्त संख्या गयाद करें यानि कि लुप्त संख्या को गयाद करना है यहाँ पर लुप्त संख्या गयाद कीजिए बाबू लुप्त संख्या गयाद कीजिए लुप्त संख्या गयाद कीजिए यानि कि यहाँ कोश्चन मार की जगा क्या आएगा इसी को तो निकाल देना है मेरे बाबु हम पहले वाले आकिर्थी में देखेंगे तो उपर कितना है 9, 1, 5 और नीचे कितना है 3, 6, 4 इन दोनों का अंतर हम निकाल के देखेंगे बाबु कैसे अंतर निकालेंगे उपर है 9, 1, 5 यहनि कि 9, 15 ही से हम बोल सकते हैं विल्कुल और 3, 6, 4 है तो इसको हम 3, 6, 4 बोल सकते हैं इन दोनों का हम अंतर निकालेंगे बाबु यहनि कि 9, 9, 15 में से हम अंतर निकालेंगे 3, 6, 6, 6 अंतर का मतलब होता है मेरे बाबु जो 12 होता है उसमें से घाटाना होता है जो 12 होता है उसमें से घाटाना होता है यनि अगर नीचे वाले जो 12 होता है तो इस में से हम उपर वाले को घटा दे तो यहां पर उपर वाले 12 है तो उपर वाले मैं से की 915 मैं से 300-400 को घञटा लेंगे तो कितना बच वावो ध्यान देंगे 13 Turkey नहीं बचेगा 5 मैं से 4 जाएगा तो एक बचेगा Wen obedience सही यहां एक में से छाओ नहीं घटेगा तो यह वहासिल लगा तो यह हो जाएगा एगारा एगारे में से छाओ जाएगा तो यहां पर बचेगा कितना तो पांच ठीक है पांच बचेगा चलिए अची बात है यहां पांच बचेगा अब यहां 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 पर दी या गया है बारा लेकिन बारा छोटा से हमें कुछ नहीं मतलब हमें अंतर निकलना है अंतर का मतलब होता है जो 161 गता इं हमें तो 7 है साद है उसके बाद क्या है तो साथ है उसके बाद आड है उसके बाद नौ है उसमें से हम बाबू 543 को घठ मेंगे किए कि आंतर तौ आमेशा बाबू 612 बचका यहां 246 बीच में आ गया बिल्कुल सही इसका अंतर ही तो लिखे रहा है बस हम क्या करेंगे अगले आकिति में यहां पर 800 जो 63 लिखा है और यहां पर जो 241 लिखा है तो क्या बचेगा ध्यान से दिखेंगे चार में से एक जाएगा तो तीन बचेगा यहां चो में से चार जाएगा तो दो बचेगा यहां आठ में से दो जाएगा तो चो बचेगा यहां आठ में से दो जाएगा तो चो बचेगा यहां कि 623 आ गया इस प्रस्ण का राइट एं ठीक है तो 683 में से 9 घटेगा तो 64 हमने गलती से लिख दिया था तो 3 में से 1 जाएगा तो 2 बचेगा यहां 6 में से 4 जाएगा तो 2 बचेगा चो में से चार दो और तीन में से एक घटेगा तो दो बचेगा चो में से चार घटेगा तो दो बचेगा आठ में से दू घटेगा तो मेरे बाबु छो बचेगा यहने कि छो सब बाइस इस प्रश्न का राइट एंसर हो जाएगा यहने कि अपसा नमबर बी इस प्रश्न का र कुछ नहीं कर रहा है मेरे बाबु जो उपर और नीचे जो नंबर लिखा है ना उसी का अंतर कर रहा है ठीक है तो मैं उमेद करता हूं कि आप लोग इस सारे प्रस्ट को समझ गए होंगे मेरे बाबु आप लोग इस एक ब्यार और वीडियो को देखिएगा चलिए नहीं कारे में आपको मैं बता दूँ यहां पर देखो महिला और मनेजर और ओकिल के बीच में बेन डाइग्रम बताना है हम सभी जानते महिला और मेनेजर में क्या रिलेसन है कुछ महिला मैनेजर हो सकती है इसका मतलब इसमें कुछ का रिलेसन है इसमें क्या है तो कुछ का रिले तो ऐसा उप्संद जिसमें कुछ वाल दो अप्संद दो के एक हो कोई नहीं हमारे पास जो यहां पर हम देख रहे इसका answer option number 4 हो जाएगा आपको बताते हैं क्योंकि मेरे बाबू यहाँ पर जो हमारा diagram बनेगा कुछ इस परकार से बनेगा ठीक है और इसमें कौन सा क्या होगा आपको मैं बताता हूँ यहाँ देखेंगे जो यहाँ पर no no का मतलब इह हो जाएगा manager आई होगा advocate हम हिंग्लिस में थोरा सा सौर्ट में लिखेंगे ताकि यहाँ चाहिए manager और उकील इनकी बीच में कुछ relation नहीं होगा लेकिन बेरे मेरे बाबू इह हो जाएगा ओमन महिला कुछ महिला मेनेजर हो सकती है यहाँ पर इतना भाग और कुछ महिला यहाँ पर advocate यानिकी ओकील हो सकती है जबकि सारे महिला नहीं होती है तो यहाँ बीच relation ऐसे बने कि महिला और manager के बीच में जो relation है कुछ है कुछ महिला मेनेजर हो सकती है और manager के बीच में कुछ का relation है कोई नहीं कोई नहीं इनमें no का relation है इसका मतलब manager और वकील इस दोनों अलग-अलग है इसमें कोई relation नहीं होना चाहिए और महिला और वकील में देखरें इसमें भी कुछ कारी lesson है क्योंकि कुछ महिला वकील होती है और कुछ वकील महिला होती है तो ऐसा option हमारा चार सही हो जाएगा ठीक है यादि आप हमारे चैनल पर पहली बार आया है तो हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लिजे और बेल आइकोन को अन कर लिजे ताकि मैं जब इस वीडियो डालू तो notification सबसे पहले आपको मिले ओके दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में जाएगे झाल के लिए सक्षाइब कर लिए्य।